Hello everyone, we are Matuva Brothers and today we are gonna talk about 7 things we love about our Kia Sonet. और ऐसा नहीं है भाई कि ये हमारी गाड़ी है तो हम सिर्फ इसकी तारीफ ही करेंगे। अगर आपको इसके नेगेटिव्स देखना है तो आप नेक्स्ट वीडियो देखना, हम इसकी बैंड बजा रहे होंगे।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
लेकिन आज नहीं भाई, आज है सिर्फ इसकी तारीफ की बारी। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि इसके बारे में 7 ऐसी चीजें जो मुझे सबसे ज्यादा पसंद है। ऐसे गिनाने को positives तो मैं आपको इसके 50 भी बता दूंगा, बट 7 ऐसी चीजें बताऊंगा मैं ओनली जो मुझको सबसे ज्यादा पसंद है इस गाड़ी में। तो चलिए अब बात करते हैं सबसे पहले पॉइंट की। तो भाई हमें पर्सनली सबसे ज्यादा अपनी गाड़ी में पसंद है भाई इसके लुक्स। तो अगर हम इसके एक्सटीरियर की बात करें ना तो ये बहुत ही मस्कुलर सी दिखती है। इसकी क्रीज लाइंस वगैरह देखोगे या ओवरऑल डिजाइन देखोगे, हमें बहुत ही ज्यादा पसंद है। Looks is something which is a subjective thing, मतलब किसी को कोई सा डिजाइन पसंद है, किसी को कोई सा डिजाइन पसंद है। मतलब ये वही वाली बात होगी, किसी को दीपिका पसंद है, किसी को कटरीना पसंद है, हमें भाई बबीता जी पसंद है।
पागल, चुप चुप।
भाई बबीता जी का नाम लेते ही जेठा भाई ऑफेंड हो गए, और मैं समझ भी सकता हूँ भाई उनके दिल की बात तो।
ए भाई, तू आग में पेट्रोल क्यों डाल रहा है?
I take my words back. हाँ सॉरी सॉरी जेठा भाई, I don't like Babita ji.
Once more, once more, once more.
क्या वंस मोर वंस मोर बोल तो दिया।
Nonsense.
अच्छा ठीक है, I don't like Babita ji at all. खुश अब? हमें सोनाक्षी सिन्हा पसंद है। तो मेरा कहने का मतलब है लुक से एक ऐसी चीज है, मतलब सब्जेक्टिव होती है, किसी को कोई सी डिजाइन पसंद आती है, किसी को कोई सी डिजाइन पसंद आती है, लेकिन हमें पर्सनली बहुत ही अच्छी लगी है। और इवन आज 2023 में, 2023 में भी अगर हम बात करें ना, तो मुझे एज सच ऐसा नहीं लगता कि किसी ने इतना मेजर चेंज कर दिया हो कि हम आज कोई दूसरी गाड़ी चेंज करते। हालांकि जो न्यू ब्रेजा आई है वो बहुत ही अच्छी आई है भाई, लेकिन फ्रंट प्रोफाइल मुझे उसकी बिल्कुल भी पसंद नहीं आई, पता नहीं क्यों, बट बिल्कुल भी नहीं। हाँ साइड प्रोफाइल और रियर प्रोफाइल नो डाउट उसकी अच्छी है, बट फ्रंट प्रोफाइल किसी भी गाड़ी का एक फेस होता है, which is the most important part in terms of look की मैं बात कर रहा हूं। तो ये था पहला पॉइंट। अगर इसके सेकंड पॉइंट की बात करें तो भाई इसका इंजन बहुत ही ज्यादा स्मूथ है, मतलब सुपर स्मूथ है टू बी वेरी ऑनेस्ट। अगर गाड़ी स्टार्ट कर रखी है ना तो कैबिन के अंदर कोई बता भी नहीं सकता कि गाड़ी स्टार्ट है भाई। Zero vibration literally and zero engine noise. अगर गाड़ी स्टार्ट करके कोई बाहर भी खड़ा है ना तो भी उसको इंजन साउंड बिल्कुल भी नहीं आएगा। 2 साल हो गए यूज करते करते और ऑलमोस्ट 25,000 किलोमीटर हम इसको चला चुके हैं। तो अभी हमें ये बहुत ही ज्यादा बड़ा पॉजिटिव लगता है भाई। वैसे तो कहते हैं कि Maruti के इंजन है ना बहुत ही ज्यादा साइलेंट और स्मूथ होते हैं, बट ऑनेस्टली बताऊं ना, मैंने भाई Maruti की गाड़ियां भी अभी रिसेंटली ड्राइव की है जो 2023 में आ रही है, लेकिन भाई ये अनमैचेबल है। अगर इसके थर्ड पॉजिटिव की बात करें तो वो मैं आपको दिखाता हूँ भाई, वो है इसका ग्राउंड क्लियरेंस।
ये देखो, इसमें 205 mm का ग्राउंड क्लियरेंस ऑफर किया जाता है, which is second best in segment. I think Nexon में 209 का आता है। अगर आप सेल्टोस क्रेटा की भी बात करोगे ना तो उनमें भी 190 एंड 180 mm का आता है रिस्पेक्टिवली। और specially ground clearance major factor तब बन जाता है जब आप ऐसे रूरल एरिया में रहते हो ना, मतलब हम तो भाई गांव वाले लोग हैं, तो ये हमारे लिए ना और ज्यादा बड़ा फैक्टर है। अगर आप देखना, अगर आप ऐसी जगह पे वरना जैसी गाड़ी ले आओगे तो भाई वो एक किलोमीटर में दो तीन सौ बार नीचे से लगेगी
भाईजान कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी।
भाई। और देखो मौसम आज कितना अच्छा है, आपको देख के ऐसे लग रहा होगा कि दिसंबर का मन चल रहा है, नहीं भाई ये फैब चल रहा है और आज डेट है इलेवेंथ फैब। तो वही हमें भी बड़ा मजा आता है जब हम गांव में आते हैं ना, अपने घर पे आते हैं तो अलग ही फील होता है। शहर में ये वाइब्स कहाँ मिलती है यार। चलिए अब पॉइंट पे आते हैं और बात करते हैं इसके नेक्स्ट पॉजिटिव की। भाई इसका नेक्स्ट पॉजिटिव जो है अभी दिखाता हूँ आपको, वो है भाई ये इसका इंटीरियर। भाई बड़े ही कमाल का इंटीरियर है। ये कैमरा ना कभी भी रियलिटी के साथ जस्टिफाई नहीं कर पाता, तो मैं ना इसके फोटोज वगैरह डाल दूंगा। मतलब एक्सटीरियर तो एक ऐसी चीज होगी जो बाहर वालों को दिखता है, मेन पार्ट आता है इसका इंटीरियर, और इसका इंटीरियर इतना जबरदस्त है ना, ये कैबिन अगर आप इसका देखोगे तो भाई मतलब आपको, आप किसी भी गाड़ी से आ रहे हो, आप बीएमडब्ल्यू भी क्यों ना चलाते हो, जब आप इसके अंदर आके बैठोगे ना तो कहीं से कहीं तक आपको डाउनग्रेड फील नहीं होगा। मेरे फ्रेंड सर्कल में ना चार पांच लोगों के पास क्रेटा भी है और एक मेरे फ्रेंड के पास BMW X1 भी है, बट वो जब इसमें बैठते हैं ना तो भाई वो मेरे को ये बोलते हैं यार कमाल है सच में, तेरी गाड़ी के इंटीरियर में ना फील आता है। तो आप सोचो कि क्रेटा वाले तो छोड़ो, जब आपको BMW X1 वाला बंदा कॉम्प्लीमेंट देता है ना तो आपको एक्चुअल में लगता है कि हाँ भाई कुछ तो अच्छी चीज है। ऐसा ही कुछ आपको सेल्टोस में भी देखने को मिलता है, लेकिन उसमें जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है ना वो आपको बिल्कुल बेसिक सा ही दिखता है। जो मतलब आपको चाहे आप ऑल्टो ले लो उसमें भी वैसा ही दिखेगा, आप क्रेटा ले लो उसमें भी वैसा ही दिखेगा, मतलब कोई भी गाड़ी ले लो मैक्सिमम गाड़ियों में आपको वैसा ही देखने को मिलता है। लेकिन इसमें ये फिर भी थोड़ा सा स्पोर्टी फील देता है। हालांकि स्पीडोमीटर इसमें आपको डिजिटल मिलता है, लेकिन ये जो आरपीएम मीटर वगैरह ये है एनालॉग ही, बट आपको थोड़ा सा स्पोर्टी फील देता है, वो राउंड राउंड वाला बेसिक नहीं लगता कहीं से कहीं तक भी। तो मुझे ये सेल्टोस से भी ज्यादा बेटर लगता है इन टर्म्स ऑफ लुक्स, क्योंकि सेल्टोस में भी वो बिल्कुल बेसिक वाला ही आता है, उसमें एनालॉग आता है, उसमें डिजिटल नहीं आता। नेक्स्ट अगर हम इसके पॉजिटिव की बात करें तो भाई वो है ये क्रूज कंट्रोल। मतलब जिनकी गाड़ी में ये क्रूज कंट्रोल नहीं है ना उनको भी फील होता है, और जिनकी गाड़ी में ये क्रूज कंट्रोल है उनको भी पता है भाई। मतलब हाईवे पे ना ये बहुत ही ज्यादा आपको रिलैक्सिंग फील करवाता है, आपको हर टाइम ना अपने एक्सेलरेटर पेडल को प्रेस करके नहीं रखना पड़ता। और हम तो जब भी मतलब गांव आते हैं ना, मतलब हम दूर रह, दूर ही रहते हैं काफी, तो हम जब भी आते हैं ना भाई, मतलब हाईवे पे ना इतना ज्यादा रिलैक्सिंग फील करवाता है, मतलब आपको पता ही नहीं लगता आपके पाँव को कि भाई आप डेढ़ दो सौ किलोमीटर ड्राइव करके आए हो। चलिए बात करते हैं इसके नेक्स्ट पॉजिटिव की, और इसके लिए हमें जाना होगा पीछे।
तो ये है भाई इसका नेक्स्ट पॉजिटिव, जो कि है बूट स्पेस। इसमें आपको ऑफर किया जाता है बेस्ट इन सेगमेंट 392 लीटर्स का boot space. To be honest, जो कि हमें हर रोज तो काम नहीं आता है भाई, क्योंकि गांव वाले लोग आपको पता है भाई कहाँ ही घूमने वूमने जाते हैं। ये हमें तो या तो कभी कभी खाद वगैरह के कट्टे, मतलब शहर वाले नहीं समझ पा रहे होंगे, जो फर्टिलाइजर के बैग होते हैं वो कभी कभी पापा इसके अंदर ले आते हैं। अदरवाइज ये, या फिर कभी शादी वगैरह में पूरी फैमिली जा रही हो ना तो ये यूज में आ जाता है, बट अदरवाइज इतना वो नहीं है। ये छोटा होता तो भी हम इससे काम चला लेते। फिर भी एक पॉजिटिव है इसका, क्योंकि जब फर्टिलाइजर के बैग्स वगैरह लेके आते हैं ना तो तब ये चीज रियलाइज होती है। अब आते हैं इसके सेवंथ और लास्ट पॉजिटिव पे, which is rear AC vents. आपको ये हर गाड़ी में ऑफर नहीं किए जाते, या तो आपको ये हाई एंड कार्स में ऑफर किए जाते हैं या फिर ज्यादातर गाड़ियों के ये टॉप एंड वेरिएंट्स वगैरह में ही ऑफर किए जाते हैं। बट Kia Sonet में आपको ये स्टैंडर्ड मिलता है बेस वेरिएंट से ही, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि पीछे बैठने वालों के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी बन गया आज के टाइम पे। So that's it for the day. तो नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करेंगे things we hate about our Kia Sonet. अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, अगर आप चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much for watching.